www.alineamonmoon.com इस जगमगाते चांद ने शैतान और उसकी पार्टी के लिए क्या आग लगा दी है चांद पर इमाम अली का नाम हर जीवित प्रानी पर चमक रहा है जो उन्हें सही रास्ते की याद दिलाता है अल्ला का नुकता है इमाम अली जिसने तमाम इनसानों के बनाए हुए नजिस नुकतों को मिटा दिया और मुनाफकों का बेड़ा गर्ग कर दिया इमाम अली खुदा का जर्रा वो नुकता जहां से तमाम तखलीक शुरू होती है चांद एक नुक्ता जिसमें चांद पर इमाम अली का नाम है सुनी शेख हाफिज सुलिमान इबन अल्किंदोजी हनफी की लिखी हुई सुनी किताब जन्नत अल्मवाद डाता में उन्होंने दर्ज किया है कि इमाम अली ने फरमाया झो कुछ हो चुका है और जो कुछ होना बागी है इसका इल्म गुरान में है और कुरान का तमाम इल्म सूरा फातिहा में है और फातिहा का तमाम इल्म उसकी बिस्म उल्ला में है और बिस्म उल्ला का तमाम इल्म बाब में है और में अलीत बा के नीचे नुक्ता हूँ जो कुछ हो चुका है और जो कुछ होना बाकी है इसका इल्म कुरान में है कुरान मजीद में सूरा फातिहा मौजूद है सूरा फातिहा साथ आयात पर मुश्तमिल है इसमें पूरे कुरान का इल्म मौजूद है कुरान की सूरा फातिहा एका आगास तीन अर्बी अलफाज बिस्म अल्ला से होता है जिसका मतलब अल्ला के नाम से है बिस्म अल्ला के तीन अल्फाज में हमें वो तमाम इल्म मिलता है जो कुरान की सूरा फातिहा में है कुरान में बिस्म अल्ला अर्बी हर्फ बाव से शुरू होता है जिसमें एक नुक्ता होता है عربی में हर्फ बा अंगरेज़ी में बी के बराबर है अर्बी में हर्फ बा एक नक्ते पर मुश्यमिल है नक्ते के बगेर अर्बी में कोई हर्फ V नहीं है इमाम लियुक्त के नकते में अर्बी हरा नकते के बगएर कभी भी भी नकते के बगिर कभी भी भी हरा नकते के वगों थाक हुअ. ابتدا سے انتہا تک ہر چیز کا علم ہے اللہ تعالیٰ نے اس وسیع کائنات میں چاند کو ایک نقطہ بنایا ہے جس کی سطح پر عربی میں علی کا نام ہے تمام مہربانوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا اللہ تمام مخلوقات کو بتا رہا ہے کہ امام علی ہر چیز کا علم رکھنے والی ہستی ہے امام علی وہ نقطہ ہے جہاں سے تمام مخلوقات کا آغاز ہوتا ہے اور تمام علم کا اخراج ہوتا ہے یہ امام علی نقطے سے پھیلتا ہوا علم ہے जो हर चीज़ को तखलीक करता है अल्ला ताला तमाम मखलुकात को इमाम अली का फलसफा नुक्ता नजर दिखाना चाहता है इसलिए जब भी अल्ला ताला काइनात में किसी तखलीक की अब्तिदा करता है तो तखलीक की अब्तिदा नुक्ते से करता है हर एक तखलीक एक नुक्ते से पैदा होती है इनसान, जानवर, पौदे ये सब नुक्तों से बनाए गए हैं जिन्हें हम बीज और एम्डियू कहते हैं यहां तक के बीज खुद नुक्तों से बनाए गए हैं जिन्हें हम एटम कहते हैं गैसे, मदनियात और रोश्नी सब जोहरी नुक्तों से बना है। अगर एटम मजीद बखर जाएं तो हमारे पास इलेक्टरान, प्रोटोन, न्यूटरान और फोटोन हैं, वो सब नुक्ते हैं। अगर हम सूरज, चांद, जमीन और दीगर तमाम सेयारों की तरफ देखें तो बिलाशुबा ये सब नुक्तों की तरह दिखाई देते हैं। यहां तक के सयारों के मदार भी सरकुलर हैं, जो एक नुक्ते की नुमाइंदगी करते हैं। तमाम तखलीक नुक्ताहा कानून से घरी हुई है, जब भी तखलीक शुरू होती है, एक नुक्ते से शुरू होती एक लाइन नहीं बनाई जा सकती अगर उसे बनानी के लिए काफी नुकते ना हो। खुरूफ बा, ता, सा, आग कोई दूसरा हरफ नहीं लिख सकता अगर उसे बनानी के लिए काफी नुक्ते ना हूँ। दाइरा, मुसद्दस अकागस पर किसी भी शकल को बनानी के लिए इसे मकमल करने के लिए काफी नुक्तों की जरूरत होती है। टीवी स्क्रीनों में हमें टिक्सल्स मिलते हैं। वो रोशन नुक्ते हैं। इन रोशन नुक्तों के बगएर टीवी स्क्रीने काम नहीं कर सकती। नुक्ता जितना भी बढ़ा हो जाए, फासले पर ये एक नुक्ते की तरह लगता है। शुरू में इनसान अपनी मा के पेट म सिर्फ एक नुक्ता होता है और फिर वो नुक्ता एक मुकमल इनसान बन जाता है लेकिन अगर किसी ने कुछ दूर से पूरे बालिग इनसान को देखा तो वो फिर एक नुक्ते की तरह नजर आता है अल्ला कुरान की सूरा 21 आयत 30 में फरमाता है क्या काफरों ने गोर नहीं किया कि आस्मान और जमीन एक दूसरे से जुड़े हुए थे और हम ने इनको अलग किया और पानी से हर जानदार को बनाया फिर क्या वो इमान नहीं लाएंगे काइनात एक नुक्ते वाली चीज थी और फिर अल्ला ताला ने इसे वस्त दी और नुक्ते ने खर्बों कहकशाओं के साथ एक बड़ी काइनात बन गई लेकिन अगर हम काइनात को बहुत दूर से देखें तो ये दोबारा एक नुक्ते की तरह नजर आएगी दरहकीकत पूरी काइनात बड़े और छोटे नुक्तों से बनी है हर चीज इमाम अली की दस्तरस में गहरी हुई है इसलिए जब भी कोई तखलीक शुरू होती है तो इसका आगाज एक नुक्ते से होता है जो इमाम अली की अजमत को जाहर करता है अमाम अली की विलाएत हर चीज को घेरे हुए नुक्ते का कानून है अमाम अली खुदा का जर्रा है वो नुक्ता जो हर चीज की वज़ात करता है और हर चीज पर मुश्तमिल है इस सिलसले में अल्भ टाला कुरान मजीद की सुरह 36 आयत 12 में फर्माता है गुरान सूरा 36 आएट 12 बेशक हम ही बेजान को जिन्दा करते हैं और जो कुछ उन्होंने आगे किया और जो कुछ छोड़ा इसे लिखते हैं और हर चीज़ को हमने एक जाहिर इमाम इमाम मुबीन में महफूस कर रखा है इमाम अली अलेही अस्सलाम वो जाहिर इमाम है जिनकी जात में अल्ला ने हर चीज को महफूज कर रखा है लहज़ा जब भी अल्ला ताला किसी तखलीक की अब्तिदा करता है तो उसकी अब्तिदा अमाम अली के जरिये करता है अल्लाओ तालाओiał ने इमाम मुबीम को जाहिर करने के लिए चान्द पर अली का नाम जाहिर किया है और इसी तरह इसने इस वसी काईनात में चान्द को एक नुक्ता बना दिया है ताका है यह जाहिर हो के इमाम अली अली İş azz.ահआपी का इल्म रखने वाले है अल्ला काइनात में जाहिर नहीं हो सकता अल्ला ताला मखलुकात में जाहिरी शक्ला निशान जदा और काबिल तवज्जों नहीं हो सकता इसलिए इसने इमाम अली अलेही असलाम को जाहिरी शक्ल, मरी शक्ल, निशान जदा शक्ल के लिए पैदा किया है माहिर तबीयात पाल डेरिक ने कहा जगा कुछ भी नहीं है नहीं जगा जब तक कि इसके मरकज में कोई शख्सियत खड़ी नहो अल्ला ताला ने इमाम अली अलेही अस्सलाम को काइनात की बुनियादी शख्सियत बनाया है ताका रह्मान को पहचाना जा सके इस स्लसले में तारिक बन्षभाब ने पोछा ए अमीर अल्मौमिनम, अमाम अली, एमाम के फजाईल बयान फरमाई अमीर अल्मौमिन, अमाम अली अलयही अस्सलाम ने जवाब दिया अमाम की किसी एक सिफ़त को भी पहचाने का हुनर और मुशाहिदा किसके पास है आउस की तस्वीर एद्राक कर सकता है जब वो इमाम की हकीकत को बयान करने की कोशिश करते हैं तो जमीन और आस्मान आजिज हो जाते हैं इमाम वो है जो काइनात के मरकजी नुक्ता में है इस तमाम मदार का महवर है इमाम उन तमाम चीजों का राज है जिसका वजूद मुम्किन है इमाम खालिक इलाही की करन है इमाम अजीम तरीन और अजीम की अज्मत है आस्मानों और जमीन की इज्जत ये रवायत हदीस तारिक के खुदबा का सिर्फ एक मुखतसर हिस्सा है चांद इस वसी काइनात में एक नुक्ता है और अल्ला ताला ने इमाम अली का नाम चांद पर रखा है इस तरह इमाम अली वो नुक्ते हैं जहां से तमाम मखलुकात का आगाज हुआ इमाम अली का नाम चांद पर लिखा है किताब का नाम है चान्ड की निशानी नाजिल हो गई, इसलाम पूरी दुनिया में फैल जाएगा चान्ड पर इमाम अली का नाम अल्ला की फतह का ज्हंडा है किताब www.alynameonmoon.com से डाउन लोड की जा सकती है चान्ड पर इमाम अली के नाम के हवाले से कराची पाकिस्तान में तीन रोजा कान्फरेंस का इनिकाद किया गया इस कान्फरेंस की मुकमल वीडियो यूट्यूब पर उर्दू जबान में देखी जा सकती है इस वीडियो में हमने चान्द कान्फरेंस पर इमाम अली के नाम का सिर्फ डस मिनिट का वीडियो ट्रेलर दिखाया है www.alinaymanmoon.com खसूसी शिर्कत करने के लिए जो नारवे से तर्शिफ लाए है मुबलिग इसलाम अल्लामा स्यद ताहिर अली काजमी सहब को कि वो अपना खुद्बा पेश करें अल्लामा स्यद ताहिर अली काजमी सहब नारे तक्बीर विए उनको अल्लाह ने अपने फजल से अता किया है देखें चांद पर कितने साल होगे हम कहानियों सुझे चांद पर बुडिया रहती है योरप में लिका फेस इन दमून चेहरा है चांद के उपर कोई कहदे चांद के उपर टेड़ी मेडी लकीर लगी हुई है कोई कुछ कहदे कहा गोहर शाही है यहां के किसने का उसकी तस्वीर है सारी दुनिया ने माल लिया इनसानियत का मिजाज है ऐसा कि जो भी बे मकसद बात हो उसे माल लेते है कि जो बे मकसद बात हो उसे माल लेते है लेकिन जहां पर मकसद नजर आए उसको मानने से रुक जाते है क्यों कि वहां जहां मकसद है वहां फजल है जहां फदल है वहाँ असाथ 야 लिया ripple just now इस्वाना नहां जहां नहां जहां फदल है वहाँ हसद याले लिया अलिया वैर यह फजीलत वहाँ पहनी को मिल गही है क accompany मुसल्मान अली का नाम लेने से क्यों घबराता है अली आए तो इसलाम आया अली ने आँख खोली तो हिकमत के दर खुले अली बोले तो कुरान को सुबान मिली अली ने हाथ उठाया तो अदालत को मीजान मिली अली चले तो तोहीद के चराफ चले अली ने अली बड़े तो कुफर की जुल्मत भागी अली सोए तो रिसालत की किस्मत जागी अरे बिस्तर पे कदम तो नफसुला बने खैबर में अलम तो यदुला बने मंदर कोसैन पे नजर तो एनुला बने कोसैन अली के किनारे कोनैन अली के सहारे विक्डे तकदीर इसलाम तो रिसालत अली को पुगारे अरे तुम किस इसलाम में चल पड़े प्यारे अली को छोड़कर किनारे किनारे सुखान अल्ला सुखान अल्ला । पिरता किजिए सुखान अल्यारे है जहां जहां तोहीद की अबादियत है वहां वहां अली की विलायत है जहां तक रसूल की रिसालत है वहां वहां अली की खिलाफत है जहां इसलाम का इक्तिदार है वहां अली की हिदायत है अरे तुम अली का नाम क्यों नहीं लेते क्या शिकायत है अली का नाम लेना मुमिनों की अबादत है अली का नाम लेना मुजाहिदों की आदत है नाम अली मुश्किल कुशा है ये जिबरील जानता है अली का नाम जीत की अलामत है कोमिटी मानती है अली का नाम फता की जमानत है पाक फो जानती है सारा जहां अली से सारा जहां पढ़ रहा है अली से सारा समा चल रहा है हर दम अली अली है हर कदम अली अली है नगर नगर अली है गली गली अली है पहले जमीन पर भी अली अली था आचान पर भी अली अली नारे है नरी जमन जमन गली गली नगर नगर गली गली नारे है नरी वे ये हर मकाम पर काइनात में अली इसलिए है जालिका फदलुलाह युटी है मैं ये शाओ ये लह का फदल है जिसे चाहता है देता 62 सुरत अल्चुमा की पाँचवी आयत है ये वे लुटी है और लाह कैसा है वो अजीम फदल वाला है अब जिसे रब काइनात अजीम कहें कितना बड़ा फदल होगा रब काइनात की अजमत का तकाजा है कि जिस फदल को अजीम कहें उस फदल का तासृर काइनात में हर मकाम पर नजल आए उस फजल का तास्र काइनात में हर मकाम पर नज़र आई इसलिए हर जगा अली अली है कि अल्लाह और रसूल ने चाहा है कि अली अली हो इतना बड़े खुदा ने वपना है अब मुला अली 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 तवज़ रखिये मशारिक अलन्वार बहुत मशूर किताब है उसमें एक मरतबा खुदा दिया है मुला अली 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 उसमें एक खुदा जो मुला का है जो अलामात हैं उनके मुतलिक, सलावाद बार लीजिए अब मुला अलिया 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 अलि औरे मैं वो सबसे बड़ी ये कियामत के नाम है मैं सबसे ज्यादा बड़ा गिरा देने वाला हूँ पना कर देने वाला हूँ अनल हाकातो अनल कारियातो अनल गाशिया औरे मैं ही हूँ हाका मैं ही हूँ अल कारिया मैं ही हूँ अल गाशिया और ऐ स्लमान अबुजर हम एहले बैत है को जो ल्ला की आयात है जात की दलीले है ल्ला के हिजाब है ल्ला के तारिफू की वजा याली याली बात खत्म नहीं आयत रवाएत जारी है एक मरतबह मुलाने जूम के स्लमान की तरफ देखा और इस मकाम के कहा अल्लाहु अक्बर अल्लाहु अक्बर इनी कुतेबा इस्वी अलल अर्श फस्तकरा यकीनर एस सल्मान जब मैंने अपना नाम अर्श पे लिखा तो वो काइम हुआ वा अलल समाए फकामत आसमानों पे लिखा तो वो खड़े हो गए वा अलल अर्श फॉरशत और जब जमीन पर लिखा तो बिख गई वा अलल जिवाल फरसत मेरा नाम पहाडों पर लिखा तो वो जमीन में गड़ गए अल्लाहु अक्बर वा अलल रीह फजरत और जब हवा पर लिखा वो चलने लगी वा अलल बर्द के फलामा आ जब बिखली पर लिखा वो चमक उठी यह अली का नाम है जब बिखली पर लिखा तो वो चमक उठी वा अलल दर के फाहमा आ वार्श के कत्रों पर लिखा तो वो गिरने लगे वा अलल नूर फसता आ और जब नूर पर लिखा वो रोशन हो गया वालन सिहाबे और फद्हामाओ जब बादलों पर लिखा वो बरसने लगे मेरा नाम जब बिजली की कड़क पर लिखा गया वो खजूव खचूँ से गड़ गड़ाने लगी वा अलन लेले फद्दुजा वा अस्रमा और जब रात में लिखा तो वो तार्नकाली हो गई तारीक हो गई वा अलन नहारे वा नारा वा तबस्दमा और जब दिन पर लिखा मेरा नाम तो वो रोशन हुआ मुश्कुरा उठा अब बताओ काईनात की जब हर चीज़ पर मौला अली का नाम है तो अगर चांड पर एक बाहिए चीज़ है जिस पर अली का नाम नहीं होगा पर काईनात की हर चीज़ पर मौला अली का नाम है तो सिर्फ चांड रह गया मुला ने कहां पर का कि मेरा आजाम चाल पर नहीं होगा हर चीज़ पर मुला अली का नाम है की बात थी थकाफत की अब आपकी शरीयत की बात है कि भाईयां तैजी वो थकाफत तो जुड़ी हुई है चांद सूरच से सितारों से आफताप से बुरूच से लेकिन आपकी शरीयत भी खारीज नहीं है चांद सूरच से बगैर उसके एक कदम शरीयत और फिकाफ नहीं चड़ सकती लड़कडा के गिर जाएगी इसलिए के सूरच से तजबीदी कुरान में अला ने नबी को चांद से तजबीदी इमाम को अली को और नबी ने अपना पूरा दीन अली के हवाले कर दिया यानि सूरच ने अपने हुकुक चांद को दे दिये अब क्यामत तक शरीयत सूरच से नहीं चलेगी चांद से चलेगी क्या बाबा कर रहे हैं आप जैसी बाबा करनी चाहिए इसलिए कि आप उतने सुनने मे इतने मजे में महव हो जाते हैं कि हमारा अजर देना भूल जाते हैं तौन सुनाएगा आपको यह बाते है चंद निकले तो रमजान नहीं होता चांद ना निकले तो रमजान नहीं होता अरे अगर आज ना निकले तो इदे मिलादू नभी गया चांद निकले तो तवीद का काम हो चांद निकले तो उवल तवीद दूसरे रोजे वाजिब रोजे रखे नहीं जा सकते जब तक चान न हो रोज़ भी चान अगर चान न हो तो ज़कात वाज़त नहीं होती चान निकले तो जिहाद नहीं होता चान निकले तो खूम्स नहीं मिलता और कोई ये पूछे तुम तो कहते हो बारा इमाम चांद तो एक एहमक चांद तो एक ही है लेकिन साल में बारा बार चुड़ता है अवल आना महम्मद आखिर आना महम्मद वासा तो वकल आना महम्मद चांद एकी है महम्मद एक है कभी अली बन के आया कभी असन बन के आया कभी हुसाइन बन हाँ शरीयत जो है वो चांद से मतालिक है इसलिए कह दिया जनतरी नहों तो कैसे पता चले कि आज चांद जो है तीन दिन तहत उश्वा और अकरब में रहेगा क्या मतलब है ये सूरज को कोई परिशानी नहीं हो रहे है नहीं साथ सूरज तो बादशाह है उसके पीछे अकरब नहीं लग सकता लेकिन चांद के पीछे अकरब लगा है वो भी तीन अकरब पीछे लगें ये क्या हुआ सूरज निकला सूरज निकला सब चीजे नुमाया हो गई इदर सूरज डूबा और जैसे ही चांद निकला सब निकल पड़े चोर भी निकल पड़े साप भी निकल पड़ा बिछो भी निकल हश्रात उलाड की उड़े रेंगने लगे पता चला जब चांद का दौर आता है तो सब कुल बुलाने लगते हैं तो भाई सूरज का दौर खत्म हुआ है चांद का दौर क्यामत तक जा रहा है आपकी शरीयत सूरज से नहीं जुड़ी हुई है चांद से जुड़ी हुई है और गालिब ने यही कहा कि सूरज के बाद आपको चांद को मानना है चांद को मानना है तो चांद यो है वो अली अली रजवियस author of book titled The Sign on Moon Has Been Revealed Islam Will Take Over the World The book titled The Sign on Moon Has Been Revealed Islam Will Take Over the World